नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे Eggless Oreo cookies cake. तो ये केक में कुकी का ही समावेश रहेगा और ये बहुत ही बढ़िया बनेगा केक। तो आइए इसके लिए हम कुछ तैयारी करते हैं। तो दो कप हम लेंगे मैदा, वन टीस्पून लेंगे नमक, one teaspoon baking soda, two tablespoon लेंगे बेकिंग पाउडर और वनीला एसेंस टू टीस्पून लेंगे और रिफाइंड ऑयल लेंगे हाफ़ कप, ओरियो बिस्किट लेंगे और दही लेंगे हम एक कप और एक कप ही शुगर पाउडर। तो सबसे पहले हम मिक्सिंग बोल लेंगे और उसमें हम रिफाइंड ऑयल डालेंगे और साथ में दही। इन दोनों को अच्छी तरह से पहले हम फेंट लेंगे, मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से हम। इसका मिक्सिंग बहुत ही अच्छा होना चाहिए। अब इसमें हम शुगर पाउडर डालेंगे जो थोड़ा थोड़ा करके हम इसे मिलाते जाएँगे और डालते जाएँगे। तो इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक बार नहीं डालेंगे। इसका टेक्सचर एकदम क्रीमी हो जाए तब तक हमें इसे फेंटना है। तो इस तरह से हम फेंटते हुए पूरा शुगर पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद दो चम्मच है वनीला एसेंस, उसे डाल देंगे हम और उसे भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। अब इसमें जो मैदा है उसे मैं दो से तीन बार छन्नी से छान चुकी हूँ, जिससे बहुत ही फ्लफ़ी ये केक बनेगा। तो इस मैदा को भी हम थोड़ा थोड़ा डाल करके इसे मिक्स करेंगे और आवश्यकता पड़ने पर हम इसमें वन फोर्थ कप दूध भी मिलाएँगे। तो इसे इसी तरह से हम मिक्स करते जाएँगे और थोड़ा थोड़ा मैदा डालते हुए मिक्स करेंगे हम। ये एगलेस है, बिना एग वाला ये केक है और ये बनेगा कढ़ाई में, बहुत ही अच्छा बनेगा ये। कोई ज़रूरी नहीं है कि ओवन हो, ओटीजी हो तो ही हम केक बनाएँगे। आप लोग घर पे ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छा बनता है ये।
तो इस तरह से हम मिक्स करते जाएँगे। और जितना अच्छा ये मिक्स होगा, उतना ही बढ़िया, उतना ही फ्लफ़ी ये केक बनेगा। तो बाकी का जितना मैदा है अब इसे हम डाल देंगे। तो इसे अब हम अच्छी तरह से मिलाएँगे कट एंड फोल्ड मेथड से। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे। हमारा बैटर बहुत ही थिक है, इतना नहीं चलेगा क्योंकि इसमें हमें ओरियो बिस्किट भी डालनी है। तो इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे दूध को। और हमारा दूध इसमें जाएगा वन फोर्थ कप। दूध जो होगा वो रूम टेम्परेचर होना चाहिए, ना ज़्यादा, ना गर्म होना चाहिए, ना ही वो ठंडा होना चाहिए। तो इसे हम अच्छी तरह से फिर मिक्स करेंगे ताकि हमारे बैटर में लम्स नहीं पड़े। तो इसे बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम नमक डालेंगे, बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर। इस सभी को हम डाल करके अच्छी तरह से मिला लेंगे, क्योंकि इसके बिना तो हमारा केक कभी अच्छा बन ही नहीं सकता है, इसलिए ये तो डालना बहुत ही ज़रूरी है। और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करते हुए अब इसमें हम डालेंगे ओरियो बिस्किट। एक बिस्किट का चार टुकड़ा करके इसमें हम मिला देंगे। और मिलाने के बाद अब इसे हल्के हाथों से एक समान चारों तरफ़ अच्छी तरह से इसको मिला लेंगे। तो ये अब हमारा बैटर बन करके रेडी हो गया है। अब हम केक टिन में नीचे बटर पेपर लगा देंगे और उसे हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। तो ये हम बाहर से भी चारों साइड अच्छी तरह से हम इसमें ऑयल लगा लेंगे। तो अब इसमें हम बैटर को पोर करेंगे।
तो अब इस बैटर को हम अच्छी तरह से इसमें डाल करके और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि एक समान एक तरह रहे चारों साइड। और उसे ज़रा टाइप कर देंगे हम ताकि अंदर का जो भी एयर वगैरह है अच्छी तरह से निकल जाए और इसे बराबर में फैला देंगे। तो हमारा बैटर बन करके रेडी है बेक होने के लिए। हमने यहाँ कढ़ाई में नमक डाल करके और एक नेट डाल करके 10 मिनट से रखा हुआ है प्री हीट करने के लिए। तो ये हो चुका है, बड़ा सावधानी से आप इसे डालिए, हाथ उंगली नहीं जले। इसके बाद हम केक टिन को डाल के इसे ढक देंगे और ढकने के बाद हम इसे कम से कम एक घंटा तक, क्योंकि हमारा केक बहुत बड़ा है तो ये एक घंटा दस मिनट में ये तैयार हुआ है। चेक करते हैं इसे। देखिए टूथपिक में बिल्कुल नहीं लगा है। तो इसका समय जो लगा है एक घंटा दस मिनट, तब जा कर के ये रेडी हुआ है। तो अब इसे हम कुछ देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद साइड से अच्छी तरह से इसे छुड़ाते हुए, वैसे जब केक रेडी हो जाता है तो किनारा छोड़ देता है आपका, फिर भी आप इसे एक बार फिर इसे प्लेट में करके हम इसे पलट लेंगे। अब ये बटर पेपर है, उसे हम निकाल लेंगे। बटर पेपर लगाने से क्या होता है कि हमारा केक जलता नहीं है। देखिए कितना प्यारा कलर नीचे से आया है ये, कितना अच्छा बेक हुआ है ये और बहुत ही सॉफ्ट भी बना है ये, बहुत ही सॉफ्ट बना है देखिए। तो अब इसे हम क्या करेंगे, ऊपर वाले पोर्शन को थोड़ा सा बराबर करके इसे हम निकाल लेंगे। इसे पतला सा स्लाइस कटिंग करके हम निकालेंगे। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा ओरियो बिस्किट जो है दिख रहा है इसमें। कितना जालीदार, कितना सॉफ्ट बना है दोस्तों।
तो अब इसे हम ज़रा ऊपर से डेकोरेट कर लेंगे। वे क्रीम है ये, इसे कुप्पी में डाल करके इसे हम चारों साइड से लगा करके हम इसे अच्छी तरह से हम मिला लेंगे इसके टॉप में। ये हमारा ऊपर का जो है वो बेस तैयार हो गया है। तो अब इसे हम येलो कलर से इसको थोड़ा सा सजा देंगे ताकि हमारा जो केक है ज़रा खूबसूरत लगे। तो इस तरह से हम सजा कर इसे हम थोड़ा डिज़ाइन बना लेंगे और हैप्पी बर्थडे के लिए अगर बनाना है तो आप इसमें लिख लीजिए हैप्पी बर्थडे। एनिवर्सरी है तो एनिवर्सरी लिख लीजिए। तो इस तरह से हम यहाँ पे हैप्पी बर्थडे डे लिख करके तैयार कर लेंगे हम इसे। अब ओरियो बिस्किट के हम चार पीस कर लेंगे, अच्छी तरह से कट कर लेंगे ताकि इक्वल निकले। और फिर हम इसे चारों साइड थोड़ी थोड़ी दूर पे हम इसे लगा देंगे, जिससे इसकी खूबसूरती भी बढ़ जाएगी। और हमें पता भी लगेगा कि ये ओरियो बिस्किट से बना है ये। तो इस तरह से हम चारों साइड फैला देंगे। देखने में खूबसूरत लग रहा है ये। इस तरह से हम डेकोरेट कर लेंगे। जो भी आपको डिज़ाइन है, जैसा भी आपको समझ में आता है वैसा बनाइए। और इस तरह से थोड़ा सा डेकोरेट कर लेने से सुंदर लगता है। अगर आपको इसकी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।